भारत और इंग्लैंड के बीच खेली जा रही तीन मैचों की वनडे सीरीज के दूसरे मैच में भारतीय टीम आज जीत के इरादे से मैदान पर उतरेगी। आपको बता दें, पहले मैच में सलामी बल्लेबाज शिखर धवन और कृणाल पांड्या की तूफानी पारियों की बदौलत टीम इंडिया जीत के साथ एक शून्य की बढ़त बना चुकी है। क्रिकेट विशेषज्ञों की माने तो आज दूसरे वनडे में जीत के साथ टीम इंडिया दो शून्य की अजेय बढ़त बना सकती है। लेकिन अब सवाल खड़ा हो रहा है कि इंग्लैंड के बल्लेबाजों को सस्ते में समेटने में कामयाब हो पाएँगे भारतीय गेंदबाज। दरअसल इंग्लैंड के कई बल्लेबाज दूसरे वनडे में दोहरा शतक लगाने का दावा कर रहे हैं। हालाँकि टीम इंडिया के लिए अच्छी बात यह है कि इंग्लैंड के कप्तान इयोन मॉर्गन चोट की वजह से नहीं खेलेंगे, लेकिन जानकारों की माने तो भले ही इयोन मॉर्गन नहीं खेलेंगे, इसके बावजूद इंग्लैंड की टीम में कई ऐसे दिग्गज बल्लेबाज हैं जो अकेले दम पर अपनी टीम को जीत दिलाने की क्षमता रखते हैं। खास तौर पर David Malan, Jason Roy, Jos Buttler, Ben Stokes और जॉनी बेयरस्टो जैसे तूफानी बल्लेबाजों के सामने भारतीय गेंदबाजों को संभल कर गेंदबाजी करनी होगी। आपको बता दें, जोस बटलर और बेन स्टोक्स वनडे क्रिकेट में बेहद ही आक्रामक बल्लेबाजी करते हैं। बात करें भारतीय टीम के बल्लेबाजी क्रम की तो मध्य क्रम बल्लेबाज श्रेयस अय्यर चोट की वजह से वनडे सीरीज से बाहर हो चुके हैं। हालाँकि देखा जाए तो भले ही श्रेयस अय्यर नहीं खेलेंगे, इसके बावजूद टीम इंडिया में चार ऐसे दिग्गज बल्लेबाज हैं जो अकेले दम पर भारत को जीत दिलाने की क्षमता रखते हैं। खास तौर पर भारतीय फैंस की निगाहें टिकी रहेगी शिखर धवन, रोहित शर्मा, ऋषभ पंत और हार्दिक पांड्या जैसे दिग्गज बल्लेबाजों पर। क्रिकेट विशेषज्ञों की माने तो दूसरे वनडे में बेशक इंग्लैंड की टीम जीत का दावा कर रही है, लेकिन स्टार बल्लेबाज रोहित शर्मा, शिखर धवन, ऋषभ पंत और हार्दिक पांड्या मैदान पर टिक गए तो अकेले ही इंग्लैंड की पूरी टीम पर भारी पड़ेंगे। माना जा रहा है कि टीम इंडिया की तरफ से शिखर धवन, रोहित शर्मा, ऋषभ पंत या फिर हार्दिक पांड्या दोहरा शतक लगा सकते हैं।